अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं शेयर करूँगी आपके साथ बैंगन का भुर्ता। तो आज मैं बनाने वाली हूँ बैंगन का भुर्ता। तो उसके लिए मैंने पूरा ये आधे किलो का बैंगन ले लिया है। वज़न में हमारा ये पूरा 500 ग्राम का बैंगन है। तो हमें ये अच्छा खासा एक ही बैंगन दिख गया था तो हमने एक ही ले लिया। अगर आपके साइज़ बैंगन के छोटे हैं तो आप दो भी ले सकते हैं। तो ये एकदम सही बैंगन है। बैंगन का भुर्ता बनाने के लिए आप ऐसे बैंगन का ही इस्तेमाल करें जो देखने में एकदम गोल मटोल सा हो। आप जो लंबे वाले शेप में बैंगन आते हैं ना, उनका इस्तेमाल ना करें। तो देखिए, तीन मैंने टमाटर ले लिए हैं। मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से वॉश करके और कपड़े से पोंछ के रख लिया है, क्योंकि इस पर हम ऑयल ग्रीस करने वाले हैं तो एकदम हमारा ये खुशक सामान होना चाहिए। तो टमाटर को भी अच्छे से हमने वॉश करके धो लिया है। तो सबसे पहले मैं इस पर ऑयल ग्रीस कर लेती हूँ बैंगन पर। तो ये देखिए, कटोरी में मैंने थोड़ा सा सरसों का ऑयल ले लिया है। तो हम एक कोई भी ब्रश लेके इस तरीके से इस पर सारे में ऑयल लगा लेंगे। तो हमें चारों तरफ़ ऑयल लगाना है अच्छे से। तो देखिए, मैंने सारे बैंगन पे ऑयल लगा लिया है चारों तरफ़ और अब इसमें हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए, अब इसे पकड़ के मैं कट कर लूँगी चारों तरफ़। अच्छे से हमें गहराई में कट करने हैं अपने बैंगन में। ये देखिए, मैं घुमा घुमा के सारे में कट कर लूँगी इसी तरीके से। जितने भी हमारे कट होंगे, पाँच या छः हम सारे में कर लेंगे इसी तरीके से गहराई में, क्योंकि हमें इनके अंदर लहसुन की कलियाँ रखनी हैं। तो देखिए, इस तरीके से मैं दिखा देती हूँ, मैंने इस तरीके से इतनी गहराई में ये कट कर लिए हैं, जो आसानी से हमारी इतनी गहराई में लहसुन की कलियाँ चली जाएँगी इनके अंदर। थोड़ा सा ये फिसल रहा था, मेरे हाथ थोड़े फिसल रहे थे, क्योंकि मैंने ऑयल पहले लगा लिया था। थोड़े हमें पहले कट लगाने थे तो जब हम ऑयल लगाते तो अच्छा रहता। लेकिन कोई बात नहीं, मैंने फिर भी इसे पकड़ के कट लगा लिए हैं। तो इसी तरीके से मैं टमाटर में भी कट कर लूँगी। तो टमाटर पे मैंने पहले कट कर लिए हैं और बाद में मैंने ऑयल लगाया था। तो ये एकदम सही तरीका है। तो वैसे हमारे कट लग चुके हैं सारी चीज़ों पे। ये देखिए, मैंने चार चार टमाटर पे कट लगा लिए हैं। तो अब मैं ये जो लहसुन की कलियाँ दिख रही हैं आपको, आठ से दस मैंने लहसुन की कलियाँ ली हैं और छः सात मैंने हरी मिर्च ली हैं। तो हम लहसुन की कलियों को इसके अंदर डालने वाले हैं। तो ये वैसे तो इसके अंदर ऐसे जाएँगी नहीं तो हम छुरी की मदद से इस तरीके से इन्हें अंदर डाल देंगे, क्योंकि हमारा बैंगन थोड़ा फिसल रहा है।
तो ये देखिए, इसी तरीके से मैं सारे बैंगन में ये चाकू की मदद से इन्हें लगा लूँगी अच्छी तरीके से। तो ये देखिए, मैंने चाकू की मदद से सारे बैंगन में लहसुन की कलियाँ लगा ली हैं। तो आठ से दस मैंने लहसुन की कलियाँ ली थी, जिसे मैंने छील लिया था अच्छे से। तो ये देखिए, बैंगन को भूनने की तैयारी करते हैं अब। तो मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है। ये मैंने एक स्टैंड ले लिया है। हमारे पास एक स्टैंड पड़ा हुआ था ये। अगर आपके पास नहीं है तो आप ऐसे भी इसे गैस पर रख के सेक सकते हैं, लेकिन थोड़ा स्टैंड पर सेकेंगे तो ये अच्छे से भुन जाता है। तो इसे मैं चारों तरफ से घुमा घुमा के अच्छे से भून लूँगी। तो ये देखिए, अच्छे से भुनना है मैं चारों तरफ से घुमा घुमा के। तो थोड़ी सी जगह मुझे दिख रही थी तो मुझे लगा कि मैं टमाटर भी रख देती हूँ, लेकिन नहीं, टमाटर हमारे फिसल रहे थे तो इसलिए मैं टमाटरों को हटा लूँगी। पहले मैं बैंगन को ही अच्छे से सेकूँगी, टमाटरों को और हरी मिर्च को मैं बाद में सेकूँगी। तो देखिए, बैंगन हमारा भुन के रेडी हो चुका है। अच्छे से मैंने चारों तरफ इसे घुमा घुमा के चारों तरफ से सेक लिया है और ये अच्छे से एकदम पक जाना चाहिए बिल्कुल अंदर तक। तो बैंगन को मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब इस पर मैं टमाटर रख देती हूँ अपने। टमाटर हमारे बहुत जल्दी से सिक जाते हैं क्योंकि टमाटर का जो छिलका होता है ना, बहुत ही नाजुक सा होता है, तो इस पर एकदम से जल्दी से ये सिक जाएगा। और साइड में मैं ये हरी मिर्च भी लगा दूँगी। तो इन्हें अलटते पलटते हम सारी चीज़ों को हम अच्छे से सेक लेंगे। एकदम इन्हें सेकने से स्मोकी फ्लेवर फ्लेवर आएगा हमारे बैंगन के भुर्ते में। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही जायके का बन के रेडी होता है। आप इस तरीके से बैंगन का भुर्ता ज़रूर ट्राई करें मेरे तरीके से, बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होता है ये बैंगन का भुर्ता। तो देखिए, टमाटर को हमारे सिकने में सिर्फ दो तीन मिनट का टाइम लगा। अब इन्हें मैं निकाल लूँगी प्लेट में और सारी चीज़ों को थोड़ा सा ठंडा करूँगी, उसके बाद मैं इनके छिलके उतारूँगी। तो ये देखिए, प्लेट में मैंने रख दिया था इसे ठंडा होने के लिए। तो ज़्यादा हमें ठंडा नहीं करना, सिर्फ हल्का सा ही ठंडा करना है, थोड़ा सा गुनगुना रहने देना है ताकि इनके छिलके आसानी से निकल आएँ। तो देखिए, बैंगन का मैंने सारे छिलके निकाल लिए हैं और ये टमाटर के भी मैं निकाल लूँगी। जो ऊपर का डंठल होता है टमाटर का, इसे भी मैं कट कर लूँगी और अच्छे से निकाल लूँगी इन्हें। और मोटा मोटा मैं टमाटरों को कट कर लूँगी छुरी इसकी मदद से ही। पहले मैं हरी मिर्चों को कट कर लेती हूँ। आप चाहें इन सारी चीज़ों का पेस्ट बना के भी इस्तेमाल कर सकते हैं या किसी भी चीज़ में इन्हें दरदरा क्रश कर सकते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, मैं थोड़ा मोटा मोटा ही कट कर लेती हूँ क्योंकि वैसे भी हम बैंगन के भुर्ते को मैश करने वाले हैं, तो ये सारी चीज़ें उसी के साथ मैश हो जाएंगी। तो ये देखिए, सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मोटा मोटा ही कट कर लिया है और अब बैंगन को कट कर लेते हैं हम।
तो पहले मैं बैंगन का जो पीछे का डंठल होता है, उसे निकाल के फेंक दूँगी और इसे छुरी की मदद से मैं अच्छे से इस तरीके से मोटा मोटा ही कट करूँगी। ये देखिए कितनी इजीली ये हो जाएगा, क्योंकि अंदर तक हमारा बैंगन एकदम सॉफ्ट हो चुका है। और थोड़ा बहुत नहीं हुआ तो ये हम जब छोंकेंगे ना इसे तो ये उसके अंदर पूरा गल जाएगा। तो देखिए बैंगन को छोंकने के लिए मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैंने सरसों का ऑयल एक चमचा ऐड कर दिया है। तो ऑयल को मैंने अच्छे से गर्म कर लिया है। तो ये मैंने दो बड़े साइज़ की प्याज ली थी, जिसे मैंने रफली चॉप कर लिया मोटा मोटा ही। तो ऑयल के अंदर अपनी प्याज को डाल देंगे हम, अच्छे से फ्राई करेंगे अपनी प्याज को। हमें प्याज को ज़्यादा गोल्डन फ्राई नहीं करना, हल्का सा गुलाबी ही करना है बस। तो देखिए प्याज हमारी गोल्डन फ्राई नहीं करी हमने, हल्की सी गुलाबी करी है। तो ये मैंने डेढ़ सौ ग्राम के करीब फ्रोज़न मटर ले ली है। आप फ्रेश मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसे वॉश करके प्लेट में निकाल लिया था। अक्सर हम बैंगन का भरता जब बनाते हैं तो मटर का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं, क्योंकि हमें बहुत ही टेस्टी बन लगता है ये बैंगन का भरता मटर डाल के। अगर आपको पसंद हो तो आप भी ट्राई करें मेरे तरीके से और कमेंट में ज़रूर बताएँ कि इस तरीके से कौन बनाता है। तो देखिए मटर को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया है। टमाटर हरी मिर्च जो मैंने कट करके रखे थे उन्हें भी डाल दिया है मैंने। अब सारी सब्जियों को हम अच्छे से चला लेंगे इन्हें तकरीबन दो मिनट के लिए। तो सबसे पहले हम इसमें नमक ऐड करेंगे सब्जियों को गलाने के लिए। वन टीस्पून के करीब मैंने नमक डाल दिया है ताकि हमारी सब्जियाँ सॉफ्ट हो जाएँ अच्छे से। हाफ़ टी स्पून मैं हल्दी डाल देती हूँ और वन टीस्पून मैं डालूँगी कुटी हुई मिर्च इसके अंदर। ये देखिए, मिर्च नमक आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। वन टीस्पून मैंने ये कुटा हुआ धनिया डाला है और ये हाफ़ टी स्पून से थोड़ी सी कम है, ये मैं हींग डाल देती हूँ। और ये हाफ़ टी स्पून में थोड़ा सा गरम मसाला डाल देती हूँ और ये हाफ़ टी स्पून के करीब मैं भुना हुआ जीरा पाउडर डाल देती हूँ। तो सारे मसाले को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इन्हें तकरीबन हम दो तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि जो इनका कच्चा फ्लेवर है वो निकल जाए। तो देखिए अच्छे से मैंने भून लिया है मसाले को सब्जियों के अंदर। अब मैंने जो बैंगन क्रश करके रखा था उसे भी डाल दिया है सब्जियों के अंदर। तो ये देखिए इसे भी मैं अच्छे से चला लेती हूँ, अलटते पलटते हुए एकदम अच्छे से मिक्स करना है हमें, ताकि नमक मिर्च जो सारा हमने डाला था बैंगन के अंदर मिक्स हो जाए अच्छे से और इसका फ्लेवर सारे में हो जाए। तो अभी ये लग रहा है ना आपको मोटा मोटा, लेकिन हम इसे थोड़ा सा क्रश करेंगे क्रशर से। तो हाफ़ टी स्पून में थोड़ी सी ये चिल्ली फ्लेक्स डाल देती हूँ, क्योंकि मैंने थोड़ा चख के देखा था तो हमें मिर्च कम लग रही थी। तो ये हमारे पास मैसर है।
जैसे आलू मैश करते हैं तो इसे मैं पहले अच्छे से घोट लूँगी इसी तरीके से मैसर से। तो बैंगन को हमें एकदम फाइन घोटना है अच्छे से, ये कहीं भी साबुत ना लगे। तो ये देखिए कितना अच्छा हमारा बैंगन का भुर्ता लग रहा है। तो बैंगन का भुर्ता हमारा पक्के रेडी है। एक मुट्ठी में फ्रेश हरा धनिया डाल देती हूँ इसके अंदर। तो ये देखिए अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। गैस का फ्लेम हम ऑफ़ कर देते हैं और बैंगन का भरता हमारा एकदम रेडी है। तो करते हैं इसे गर्मा गर्म सर्व। करती हूँ इसकी प्लेटिंग में। तो ये देखिए मैंने इसे एक प्लेट में निकाल लिया है। गर्मा गर्म लग रहा है ना हमारा बैंगन का भुर्ता कितना लाजवाब, कितना टेस्टी देखने में एकदम बढ़िया सा। तो आप ये बैंगन का भुर्ता ज़रूर ट्राई करें और किस किस को पसंद आया है तो कमेंट में ज़रूर बताएँ। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें और अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपने और अपने परिवार का ख्याल रखें और ये बैंगन का भुर्ता इस सर्दियों में ज़रूर ट्राई करें, इंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़।